अब हम यहाँ पर प्रश्नावली 3.3 का ही प्रश्न तीसरे का भाग पाँच में सॉल्व करेंगे, part 5। तो यहाँ पर प्रश्न को देखेंगे हम, यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बटे ग्यारह हो जाती है। यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वह पाँच बटे छः हो जाती है। वह भिन्न ज्ञात कीजिए। तो हम मान लेते हैं यहाँ पर अंश और हर की बात हुई है तो भिन्न का अंश मान लेते हैं x और हर मान लेते हैं y। अब अंश और हर मान लिए हमने तो वो भिन्न होगी, भिन्न होगी कितनी, x बटे y, क्योंकि अंश और हर से मिलकर ही भिन्न बनती है। तो x बटे y, अंश बटे हर, अंश ये ऊपर का हर नीचे का, ये तो आपको पता होना ही चाहिए। तो भिन्न होगी x बटे y। तो यहाँ पर हम देखेंगे किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो भिन्न क्या है, x बटे वाई। तो यहाँ पर x बटे वाई, तो भिन्न के अंश में और हर में दो जोड़ दिया जाए तो अंश है ऊपर का, इसमें भी दो जोड़ दिए जाएं और हर इसमें भी दो जोड़ दिए जाएं, तो भिन्न कितनी हो जाती है, नौ बटे ग्यारह, नौ बटे ग्यारह हो जाती है। इसे हम सॉल्व कर लेंगे पहले और समीकरण एक बना लेंगे। तो यहाँ पर तिर्यक गुणा करेंगे हम, तो ग्यारह का गुणा हो जाएगा x प्लस दो में, तो ग्यारह का गुणा x में होगा तो हो जाएगा ग्यारह एक्स प्लस बीच में ग्यारह का गुणा दो में हो जाएगा तो हो जाएगा बाईस, बराबर का चिन्ह नौ का गुणा इन दोनों में होगा, ये ग्यारह यहाँ आ जाएगा गुणा में और ये यहाँ नौ के गुणा में आ जाएगा, तो नौ का गुणा y में होगा तो हो जाएगा नौ वाई प्लस नौ का गुणा दो में हो जाएगा तो हो जाएगा अठारह। अब यहाँ पर हम x का मान निकाल लेंगे यहीं पर, तो यहाँ पर प्लस के बाईस को बराबर के उस तरफ ले जाएंगे, तो यहाँ पर नौ वाई प्लस अठारह ज्यों के त्यों प्लस के बाईस बराबर के इस तरफ आए माइनस के बाईस, इस तरफ बचे ग्यारह एक्स। यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो नौ वाई ज्यों के त्यों माइनस के बाईस में से प्लस के अठारह घट जाएंगे तो बचेंगे माइनस के चार, एक्स के साथ ग्यारह गुणा में है, ग्यारह को बराबर को उस तरफ भेज देंगे तो भाग में पहुंच जाएंगे ग्यारह। इसे हम समीकरण एक नाम दे देंगे। ये हमारे पास समीकरण एक आ गया है। अब हम यहाँ पर दूसरी शर्त देखेंगे। अब तो यहाँ पर दूसरी शर्त क्या है, अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वह पाँच बटे छः हो जाती है। तो भिन्न है x बटे वाई। तो अंश और हर दोनों में कितना जोड़ना है, तीन। तो अंश में तीन जोड़ दिया और हर में तीन जोड़ दिया तो भिन्न कितनी हो गई, पाँच बटे छः।
अब यहाँ पर हम तिर्यक गुणा करेंगे तो छः का गुणा ऊपर हो जाएगा, इन दोनों का गुणा पाँच में हो जाएगा, तो छः का गुणा x में होगा तो हो जाएगा छः एक्स प्लस छः का गुणा तीन में हो जा, होगा तो हो जाएगा अठारह बराबर, अब y प्लस तीन का गुणा हो जाएगा पाँच में, तो y का गुणा पाँच में होगा तो हो जाएगा पाँच वाई प्लस तीन का गुणा पाँच में होगा तो हो जाएगा पंद्रह। तो अब यहाँ पर देखेंगे हम x की जगह पर x का ये मान रख देंगे समीकरण एक से, यहाँ पर x का मान रखने पर। तो यहाँ पर हम पहले इसको थोड़ा और सरल कर लेते हैं। छः एक्स प्लस के अठारह को बराबर को उस तरफ भेज देंगे तो यहाँ पर पाँच वाई प्लस पंद्रह प्लस के अठारह बराबर को उस तरफ आए तो हो गया माइनस के अठारह। यहाँ पर छः एक्स बराबर पाँच वाई माइनस के तीन बचेंगे, यहाँ पर माइनस के अठारह में से प्लस के पंद्रह घट जाएंगे तो बचेंगे माइनस के तीन। अब यहाँ पर सॉल्व करेंगे हम, तो यहाँ पर देखेंगे हम, अब यहाँ पर x का मान रख देंगे हम, इस x की जगह पर नौ वाई माइनस चार बटे ग्यारह, तो यहाँ पर इसे हम समीकरण दो नाम दे देंगे। समीकरण दो में x का मान रखने पर, तो यहाँ पर समीकरण दो में x का मान रखेंगे तो छः इंटू एक्स की जगह पर x का मान कितना है, नौ वाई माइनस चार बटे ग्यारह, नौ वाई माइनस चार बटे ग्यारह और बराबर के इस तरफ कितना है, पाँच वाई माइनस के तीन। आगे सॉल्व करेंगे हम यहाँ पर, तो यहाँ पर छः का गुणा करेंगे ब्रैकेट के अंदर, तो छः नम्मा चौवन वाई हो जाएगा, ये चौवन वाई माइनस छः का गुणा चौ चार में होगा तो हो जाएगा चौबीस। ग्यारह का यहाँ पर तिर्यक गुणा होगा तो ग्यारह का इन दोनों में गुणा हो जाएगा, एक का गुणा इनमें होगा तो ये ज्यों का त्यों ही रहेगा जो ये यहाँ पर आया हुआ है। तो ग्यारह का गुणा पाँच वाई माइनस तीन में होगा तो ग्यारह पाँचे पचपन वाई माइनस ग्यारह का गुणा तीन में होगा तो हो जाएगा तैंतीस। अब यहाँ पर देखेंगे हम तो ये वाई वाई के एक तरफ ले लेंगे और बिना वाई वाले एक तरफ ले लेंगे, तो यहाँ पर चौवन वाई ज्यों का त्यों पचपन वाई प्लस के हैं, बराबर के इस तरफ ले आएंगे तो माइनस के हो जाएंगे, माइनस के पचपन वाई बराबर को उस तरफ ले जाएंगे माइनस के चौबीस, तो बराबर को उस तरफ हो जाएंगे प्लस के चौबीस। यहाँ पर माइनस के तैंतीस ज्यों के त्यों, माइनस के चौबीस बराबर के उस तरफ गए तो हो गए प्लस के चौबीस। माइनस के पचपन वाई में से प्लस के चौवन वाई घट जाएंगे तो यहाँ पर बचेगा अकेला माइनस का वाई, और इस तरफ माइनस के तैंतीस में से प्लस के चौबीस घट जाएंगे तो बचेगा कितना, माइनस के नौ। तैंतीस में से चौबीस घटेगा तो कितना बचेगा, नौ, लेकिन चिन्ह रहेगा माइनस का क्योंकि माइनस की संख्या बड़ी है, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, y बराबर आ जाएगा यहाँ पर नौ। तो ये y का मान आ गया नौ। अब हम इसी y से x का मान निकाल लेंगे। तो यहाँ पर ये y का मान समीकरण एक में रखने पर, इस y की जगह पर, तो यहाँ पर समीकरण एक में y का मान रखने पर, तो यहाँ पर समीकरण एक में y का मान रखेंगे तो समीकरण एक क्या है, x बराबर नौ वाई माइनस चार बटे ग्यारह। तो नौ वाई, y की जगह पर हम y का मान रख देंगे नौ माइनस चार बटे ग्यारह। अब यहाँ पर इसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं हम। तो यहाँ पर x बराबर नौ का गुणा नौ में होगा तो इक्यासी माइनस के चार ज्यों के त्यों बटे में ग्यारह ज्यों के त्यों, इक्यासी माइनस के चार और बटे में ग्यारह। यहाँ पर देख लीजिए नौ का गुणा नौ में होगा तो हो जाएगा इक्यासी माइनस के चार ज्यों के त्यों बटे में ग्यारह भी ज्यों के त्यों। एक्स बराबर इक्यासी में से चार घटा देंगे तो बचेंगे सतहत्तर और बटे में ग्यारह ज्यों के त्यों, ग्यारह का भाग सतहत्तर में देंगे तो सात बार जाएगा, तो x का मान आ गया सात। तो यहाँ पर देख लीजिए आप x का मान आ गया सात, ये रहा, यहाँ पर ग्यारह थे, आपको उतारने में सरलता होगी। ग्यारह का भाग सतहत्तर में देंगे सात बार जाएगा, x का मान आ गया सात। अब हमने माना क्या था, अंश x है हर y है, भिन्न है x बटे वाई, तो हमें भिन्न ही ज्ञात करना है। भिन्न होगी कितनी, भिन्न होगी x बटे वाई बराबर x का मान सात बटे y का मान कितना है, y का मान है नौ।
सात बटे नौ। तो ये है हमारा आंसर और यही है हमारी भिन्न। तो इस प्रकार आपको प्रश्नावली तीन दशमलव तीन के प्रश्न तीसरे के पांचवें प्रश्न को, जो part five है, इसको यहाँ पर इस प्रकार सॉल्व कर लेना है। सात बटे नौ आ जाएगी भिन्न। तो देख लीजिए आप यहाँ पर इस प्रश्न को परीक्षा की दृष्टि से, ये प्रश्न भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। यदि आप संपूर्ण कक्षा दस NCERT गणित को हल सहित देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें, हमने संपूर्ण कक्षा दस NCERT गणित को हल किया हुआ है। तो नोट कर लीजिए आप इस प्रश्न को अच्छी तरह से यहाँ पर।